यहां पुरानी हवेली में हैदराबाद सिटी पुलीस साउथ जोन के सभी ऑफिसर्स हमारे जॉइंट कमिशनर ओफ पुलीस स्पेशल ब्रांच टास्क फोर्स एडिशनल डीशीपी एडिशनल डीशीपी साउथ जोन और हम लोग सब मिलकर एक एक मीटिंग किये जिसमें हम लोगों ने हमारे कॉर्पोरेटर्स जो हैं साउथ जोन के उनके साथ गुफ्तगू की इस गुफ्तगू में जिन सब्जेक्स पर डिसकशन हुआ उसमें एक दो चीज मैं आपसे बताना चाहूँगा सबसे पहली बात तो ये केवल पुराने शहर की बात नहीं है पूरे हैदराबाद में और शायद सभी बड़े शहरों में हिंदुस्तान के हुआ है कि कुछ लोग वाइटनर के एडिक्ट हो रहे हैं और ये एक ऐसा मसला है जिस पर कि मैं हर परिवार वालों से अपील करता हूँ कि आप अपने बच्चों के उपर निगाह रखें कि वो कहां जा रहे हैं और क्या वो इस एडिक्शन का शिकार हो रहे हैं क्या वाइटनर और मैं उन सभी दुकान वालें को वार्निंग देता हूँ कि अगर उनके जानकारी में अगर कोई एडिक्ट वाइटनर खरीद रहा है तो उनके खिलाफ भी कारवाई होगी और वो भी जेल जाएंगे एक नए जेनरेशन को जो आगे अपनी पढ़ाई कर रहा है जिसे आगे रोजगार की जरूरत है उसको अगर आप वाइटनर दे कर उसको गलत रास्ते पर ले जाएंगे तो ये हम हैदराबाद सिटी पुलीस के तरफ से बरदाश्ट नहीं करेंगे और सभी दुकान वाले को मैं वार्निंग देता हूँ कि अगर ऐसा ख़वर मुझे मिला तो आपके खिलाफ केस रेजिस्टर होगा और आप गिरफतार होंगे दूसरी बात जो हमारे कॉर्पोरेटर भाईयों ने कहा वो ये था कि रात के वक्त कुछ ऐसी जगह है खास करके कुछ ग्राउंड ऐसे हैं जहां कुछ लोग देर रात तक बैठते हैं और उसमें से कुछ लोग गलत काम भी करते हैं तो ये ये खबर मुझे मिली थी और आज उस खबर को हमारे कॉर्पोरेटर भाई लोगों ने और उखता किया और हमारे सभी स्टेशन हाउस आफिसर जो पुराने शहर के यहां मौझूद थे सभी लोगों ने ये एक वाइदा किया है कि आने वाले समय में एक स्पेशल ड्राइव लॉंच करेंगे और जो लोग भी रात के वक्त इस तरह के ग्राउंड में ओपेन ग्राउंड में बिना किसी वजह के बैठते हैं उसमें कुछ लोग जुआ खेलते हैं कुछ लोग शराब पीते हैं उनके खिलाफ सक्त सक्त कारवाई की जाएगी मैं नहीं चाहता हूँ कि इस तरह के यूद का कैरियर खराब हो और उनके खिलाफ केस बुक किया जाए इसलिए आप इसको एक वर्निंग समझिए और बिना वजह बेवक्त आप उन जगों पर नहीं जाएं तीसरी बात आज जो हम लोगों ने डिसकस्ट किया खास करके हमारे कॉर्पोरेटर के तरफ से जो रिक्वेस्ट आई कि हमारे कुछ एरिया में जो जहां सडकी थोड़ी पतली है जहां बड़ी गाड़ियां नहीं जा सकती है वहां ब्लू कोल्ट मोटरसाइकल का पेट्रोलिंग थोड़ा और अच्छा हो तो ये भी हमारे पूरे सेक्टर एसाइज जो हमारे हर करीब 5-6 कॉलिनी को मिला कर एक सेक्टर बनता है और 3-4 सेक्टर को मिला कर एक पुलिस सेशन बनता है तो सभी सेक्टर एक्साइज की जिम्यवारी है कि ऐसा कोई भी गली नहीं रहे जहां उनकी मोटर साइकल नहीं जाए दिन में एक ही बार जाएं लेकिन जरूर कभर करें और एडिशनल डीसीपी रफिक साहब ने पिछले करीब 10 दिनों में एक बहुत अच्छा एक्साइज कि करती हैं तो वह रूट को पिछले 6 महिने 8 महिने में जो क्राइम हुआ है उस क्राइम को एक मैप पर प्लॉट करने के बाद एक नया जो पिक्चर इमर्ज होता है हर बार उस पिक्चर को मद्दे नजर रखते हुए एक नया रूट पनाया है हमारे अडिशनल डीसीपी पारी टेकनिकल टीम, सिटी क्राइम रेकॉर्ड ब्यूरो की टीम, आईटी सेल की टीम उसको एनालिसिस करके उसको हम लोग फाइन ट्यून बनाएंगे और बहतर बनाएंगे जिसमें कि जिस जिस जगह पे छोटी बड़ी वार्दात हो रही है उनकी निगरानी उनका पेट सबसे बड़ी चीज है कि नए बच्चों को अच्छी तालीम मिले, बड़े होने पर उनको अच्छा रोजगार मिले, उनकी अच्छी तंखवा हो जिसे कि वो खुशी से रहें ऐसे मौके पे 99.9% लोग यही चाहते हैं लेकिन जो 0.1% 10-5% लोग हैं जो कभी सोशल मीडिया को लेकर गलत गलत तस्वीर फैला कर इधर से उधर की बात करके उसको हिंदू-मुस्लिम का इशू बनाना, उसको मंदिर मस्जिक का इशू बनाना, मैं उनको वार्निंग भी देता हूँ और उनको गुजारिश भी करता हूँ उनसे कि वो ऐसी चीजों में नहीं आएं, आप और हम मिलकर एक साथ काम करेंगे, यही हमारा determination है, यही हमारा इरादा है.